आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel GK classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं राजस्थान लोक सेवा आयोग सहायक आचार्य प्रतियोगी परीक्षा 2023 से जुड़ी हुई ये अपडेट। दोस्तों, ये आपको रिजल्ट दिखाऊं उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि Rpsc के द्वारा Assistant professor भर्ती 2023 जो है, इसका जो विषय है अप्लाइड आर्ट, उसके जो इंटरव्यू लेटर हैं वो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के अपने roll number, date of birth और कैप्चा फिलअप करके अपना जो इंटरव्यू लेटर है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अब आप देखिए कि Rpsc के द्वारा ये जो Assistant professor भर्ती परीक्षा 2023 थी, इसका ये जो विषय है जियोलॉजी, ठीक है। तो जियोलॉजी विषय का फाइनल जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया है। आपको पता ही है कि इस विषय के जो इंटरव्यू हैं वो Rpsc के द्वारा 10/9/2024 को यानी कल आयोजित किए गए थे और आज इसका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया है, ठीक है। तो साक्षात्कार के पश्चात ये जो अभ्यर्थी हैं, 6 अभ्यर्थी, इनको मेन मेरिट लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है, ठीक है। ये रोल नंबर है, कोष्टक के अंदर मेरिट क्रमांक है और कोष्टक के बाहर जिनके आगे पी लिखा हुआ है कोष्टक के अंदर, उसका मतलब है प्रोविजनल यानी अस्थायी, ठीक है। उसके बाद ये आप देख सकते हैं मेन मेरिट लिस्ट के कट ऑफ मार्क्स। इसके अंदर एससी जो कैटेगरी है उसमें सामान्य कट ऑफ मार्क्स रही है 145.74, एसटी कैटेगरी की सामान्य कट ऑफ मार्क्स है 119.56, ओबीसी कैटेगरी की सामान्य जो कट ऑफ मार्क्स है वो 162.68, एमबीसी कैटेगरी की जो सामान्य कट ऑफ मार्क्स है 88.26 और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जो कट ऑफ मार्क्स है 125.14, ठीक है। और ये है अलग अलग कैटेगरी की डेट ऑफ मार्क्स की कट ऑफ मार्क्स, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ की जो कट ऑफ मार्क्स है उसका मतलब ये है कि मान लीजिए कोई कैटेगरी है, फॉर एग्जांपल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है, इस कैटेगरी के अंदर दो या दो से ज़्यादा ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके कट ऑफ मार्क्स समान है। मान लीजिए उनके 125.14 जो है मार्क्स बने हैं, उस स्थिति में जिस अभ्यर्थी की डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा होगी उसको मेरिट लिस्ट के अंदर शामिल किया जाएगा और बाकी जो है वो अपात्र हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तो है मेन मेरिट लिस्ट। अब आप देखिए जो रिजर्व लिस्ट है उसके अंदर किन किन अभ्यर्थियों को शामिल किए है, प्लस उसकी जो कट ऑफ मार्क्स रही है वो कितनी रही है।
तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं Assistant professor जो विषय है जियोलॉजी, उसके इंटरव्यू जो है वो 10/9/2024 को आयोजित किए गए थे और आज उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो इसमें जो आरक्षित सूची के अंदर शामिल अभ्यर्थी हैं वो आप देखिए कौन कौन से अभ्यर्थी आरक्षित सूची के अंदर शामिल किए गए हैं। ये 6 अभ्यर्थी हैं आपके सामने, ठीक है। इनके मेरिट क्रमांक कोष्टक के अंदर दिए गए हैं और जिनके आगे पी लिखा हुआ है इसका मतलब प्रोविजनल, ठीक है। और ये आप देखिए कट ऑफ मार्क्स, ये आरक्षित सूची की कट ऑफ मार्क्स है। तो ये अलग अलग कैटेगरी और उसकी सामान्य जो कट ऑफ मार्क्स रही है अलग अलग कैटेगरी की वो आपके सामने दी हुई है, ठीक है। आप इसको देख सकते हैं अलग अलग कैटेगरी के सामान्य कट ऑफ मार्क्स, ठीक है। और ये डेट ऑफ बर्थ की कट ऑफ मार्क्स दी गई है अलग अलग कैटेगरी की, ठीक है। तो ये आरक्षित सूची के जो अभ्यर्थी हैं इनके लिए क्या निर्देश है, क्या कहा है देखिए Rpsc ने, साक्षात्कार उपरांत संबंधित सेवा नियमानुसार तैयार की गई आरक्षित सूची में निम्नलिखित रोल नंबर के अभ्यर्थियों को उनके रोल नंबर के सम्मुख कोष्टक में अंकित मेरिट क्रमांक के अनुसार सफल घोषित किया जाता है। विभाग द्वारा निर्धारित समय में मांग प्राप्त होने पर आयोग द्वारा उक्त अभ्यर्थियों के नाम नियुक्ति हेतु अभिशास्त्रित किए जा सकेंगे, ठीक है। तो ये आरक्षित सूची के अभ्यर्थी हैं। अगर मेन मेरिट लिस्ट के अंदर शामिल जो अभ्यर्थी हैं उनमें कोई भी अभ्यर्थी है वो ज्वाइन नहीं करता है, ठीक है, या डॉक्यूमेंट्स वगैरह के अंदर कमी पाई जाती है, अपात्र पाया जाता है, ज्वाइन नहीं करता है, उस सिचुएशन के अंदर जो है इस वेटिंग लिस्ट यानी आरक्षित सूची के जो अभ्यर्थी हैं उनमें से जो है ज्वाइनिंग प्रदान की जाएगी, ठीक है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि Rpsc assistant professor भर्ती से जुड़ी हुई पूरी अपडेट मैं हमेशा आपके लिए लेकर के आता हूं। हमारा वीडियो आप कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।